हेलो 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 बच्चा लोग, स्वागत है आप सभी का इंडिया के सबसे प्यारे से प्लेटफॉर्म pw little champ पर। मैं हूं आपका दोस्त, होस्ट और Physics मेंटोर आलोक चौबे। बच्चा लोग, cheat sheet series 20 minutes 1 chapter, और आज हम लोग class 7 का ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सा चैप्टर है जिसका नाम है light. इसको ओनली 20 मिनट्स में कवर करने वाले हैं, बहुत कम समय है। चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। यहां पर कंप्लीट चैप्टर, कंप्लीट मतलब पूरा चैप्टर कवर करेंगे सिर्फ 20 मिनट में। फटाफट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले what is light. तो light is a form of energy which enable us to see this beautiful world around us. यानी light एनर्जी का एक फॉर्म है जिसकी मदद से हम अपने आसपास की खूबसूरत सी दुनिया को देख पाते हैं। जैसे अभी आप मुझे देख रहे हैं, जैसे मैं आपको देखूंगा, आपके कमेंट को देखूंगा आफ्टर this lecture. तो ये क्या है, light की वजह से पॉसिबल हो पा रहा है। अगर कहीं पर अंधेरा है इसका मतलब क्या है, वहां पर light की एब्सेंस है। अंधेरा कुछ नहीं होता है, बस अंधेरा होता है एब्सेंस ऑफ light. अंधेरा is absence of light. अगर light प्रेजेंट नहीं है तो उसको ही हम light, हम उसको ही क्या कह देते हैं, अंधेरा कह देते हैं। और अगर कहीं पर light प्रेजेंट है मतलब वहां पर उजाला है, और उजाला है तो हमको वहां पर प्रेजेंट चीजें दिखाई देंगी और अंधेरे में चीजें हमको दिखाई नहीं देती हैं। तो light क्या है, एनर्जी, ऊर्जा का एक फॉर्म है। Light is a form of energy which produce the sensation of vision in our eyes. आपने देखा होगा रात के समय जब हमको चीजें दिखाई नहीं देती हैं तो हम क्या करते हैं, टॉर्च का इस्तेमाल करते हैं, अपने व्हीकल की हेडलाइट को ऑन करते हैं। टॉर्च के सामने भी क्या होता है, एक हेडलाइट ऑन, आ, ट्रेन के सामने भी एक हेडलाइट लगी होती है, रात के समय वो ऑन हो जाती है ताकि ट्रेन के ड्राइवर को रात के समय ट्रैक पर दिख सके कि कुछ है तो नहीं, और फिर वो ट्रेन स्मूथली चलती है। ठीक है बच्चा, तो ये तो बात हो गई light की। अब light की कुछ प्रॉपर्टी की बात करें तो light जो है वो always travel in a straight line, यानी आप अगर एक स्ट्रेट पाइप लेते हैं और स्ट्रेट पाइप में से इस कैंडल को देखने की कोशिश करेंगे तो आपको ये कैंडल दिखाई दे जाएगी, क्योंकि light जो है हमेशा स्ट्रेट पाथ में ट्रेवल करता है। बट अगर आप उस पाइप को बेंड कर दें तो आप इस कैंडल को नहीं देख पाएंगे, आप इस कैंडल को नहीं देख पाएंगे। और इस एक्सपेरिमेंट को चाहे तो आप घर पे परफॉर्म करके देख लीजिएगा। यहां से हमको क्या निष्कर्ष पता चला कि light, light always, light always travel in a straight line, light always travel in a straight line. अच्छा चलो अब मुझे ये बताओ light किस प्रॉपर्टी को क्या कहते हैं, light की इस प्रॉपर्टी को क्या कहते हैं? light हमेशा स्ट्रेट पाथ में ट्रेवल करता है। This property of light is known as dash dash dash. मैं आपको एक वर्ड बता देता हूं, रेक्टिलीनियर। रेक्टिलीनियर, इसके बाद डैश डैश डैश, फटाफट सब कुछ फिल कर दो, आगे बढ़ते हैं। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फिनोमिना होता है light से रिलेटेड, उसको हम जरा समझते हैं कि ये क्या होता है। देखो बच्चा, यहां पर क्या है, एक पॉलिश्ड रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, पॉलिश्ड स्मूथ सरफेस है, बिल्कुल पॉलिश्ड चिकनी स्मूथ सरफेस है। ठीक है, इसको मैं लिख देता हूं, ये एक स्मूथ सरफेस है। स्मूथ बोले तो बहुत ज्यादा चिकनी, बहुत ज्यादा चिकनी स्मूथ सरफेस है। अब यहां पर बच्चा एक कोई light सोर्स है, ये एक light सोर्स है। light सोर्स मतलब इसके पास अपनी खुद की light है और ये light को एमिट कर रहा है।
ये light को एमिट कर रहा है तो यहाँ से light रे ट्रेवल करते हुए आएगी और आकर जब इस पॉलिश सरफेस से टकराएगी तो इससे टकराने के बाद इस सरफेस को ये क्रॉस करके दूसरी साइड नहीं जाएगी। light रे इस light सोर्स से ट्रेवल करते हुए आ रही है, इस स्मूथ सरफेस से टकराई, टकराने के बाद इसको क्रॉस करके दूसरे साइड नहीं जाएगी, बल्कि टकराने के बाद ये light रे क्या हो जाएगा, बाउंस बैक हो जाएगी और बाउंस होकर अपो उसी डायरेक्शन में, यानी जहाँ से आ रही है उसी तरफ वो बाउंस बैक होकर चली जाएगी। और ये light का जो बाउंसिंग बैक हो रहा है इसी को हम कहते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ light, या हम कुछ ऐसा कहें कि जब light रे के रास्ते में कोई स्मूथ सरफेस आ जाता है तो जो light का रास्ता है वो चेंज हो जाता है, यानी direction of light ray changes and this change in direction of light ray is known as reflection of light. The change in the direction of light ray by a mirror is called reflection of light, या हम कह सकते हैं bouncing back of light ray is also called reflection. Bouncing back of light ray, bouncing back of light ray is called reflection of light, reflection of light. अब बच्चा लोग light सोर्स से जो light रे आ रही है उस आने वाली light रे को हम कहते हैं इंसिडेंट रे, इसे हम कहते हैं इंसिडेंट रे। टकराकर जाने वाली light रे को हम कहते हैं रिफ्लेक्टेड रे, रिफ्लेक्टेड रे। और हम यहाँ पर एक अगर परपेंडिकुलर ड्रॉ करें 90 डिग्री पर इस पॉइंट पर, तो इस परपेंडिकुलर लाइन को हम कहते हैं नॉर्मल। इस परपेंडिकुलर लाइन को हम कहते हैं बच्चा नॉर्मल। नॉर्मल और इसके बीच में जो एंगल बनता है इंसिडेंट रे के बीच में वो कहलाता है एंगल ऑफ इंसिडेंस। नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में जो एंगल बनता है वो कहलाता है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। ठीक है, और एक बहुत इंपॉर्टेंट सी बात है, उसको नोट डाउन कर लेना कि angle of incidence is always equal to angle of reflection. ये हमेशा ही होता है जब आपका रिफ्लेक्शन किसी स्मूथ सरफेस से हो तो angle of incidence is always equal to angle of reflection. आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर भी देख सकते हो आप, यहाँ पर क्या हो रहा है, एक टॉर्च से light जा रही है, इस मिरर से टकराने के बाद वो रिफ्लेक्ट होकर आ जा रही है। यहाँ पर भी क्या हो रहा है, light के पाथ में चेंज आ रहा है और इसको ही रिफ्लेक्शन कहा जाता है। आप देख सकते हो पानी में इस पहाड़ की इमेज दिखाई दे रही है due to the reflection. Image form होता है रिफ्लेक्शन के कारण। जब हम सुबह सुबह मिरर के सामने खड़े होते हैं तो मिरर में हमारे जैसा ही एक व्यक्ति दिखाई देता है और उस व्यक्ति को हम टच नहीं कर सकते, अपने आप को टच कर सकते हैं। तो मिरर में जो चीज दिखाई दे रही है वो हमारी इमेज है, उसको हम टच नहीं कर सकते हैं। और वो क्यों दिखाई दे रही है? क्योंकि हमारी बॉडी से light मिरर पर जा रही है, वहाँ से रिफ्लेक्शन हो रहा है एंड इमेज फॉर्मेशन हो रहा है। तो इमेज फॉर्मेशन के लिए रिफ्लेक्शन बहुत ज्यादा जरूरी है। अब बच्चा properties of image form by a plane mirror.
प्लेन मिरर क्या होता है? तो प्लेन मिरर आपने देखा होगा आपके घर में, आपके घर में इस प्रकार से एक मिरर यूज होता है। ये रहा, ये रहा आपके घर में एक मिरर यूज होता है और इस मिरर में आप अपने आप को देखते हैं और आपको आपका चेहरा दिखाई देता है। तो इस प्लेन मिरर से जो इमेज बनती है उस इमेज की कुछ प्रॉपर्टीज की बात कर लेते हैं बच्चा। इमेज का मतलब है जो अंदर होता है मिरर का, जिसको आप टच नहीं कर सकते हो। मिरर के अंदर जो होता है उसको आप टच नहीं कर सकते हो, उसको हम बोलते हैं इमेज। अब प्लेन मिरर से जो इमेज बनी है उसकी कुछ प्रॉपर्टीज हैं, चलिए उन प्रॉपर्टीज को हम एक एक करके देखते हैं। उन प्रॉपर्टीज को हम एक एक करके देखते हैं बच्चा। ओके, क्या क्या होती हैं वो प्रॉपर्टीज? तो सबसे पहले प्लेन मिरर से जो इमेज बनती है वो इमेज होती है इरेक्ट। इरेक्ट का मतलब क्या है? इरेक्ट का मतलब है बेटा अप का अप, डाउन का डाउन। ये एक मिरर रखा हुआ है, अगर इसको हम ऑब्जेक्ट कह रहे हैं तो इस ऑब्जेक्ट का जो इमेज बनेगा वो कुछ ऐसा ही होगा। ऐसा ही होने का मतलब क्या है, देखिए इसमें हेड कहाँ है, ऊपर है, तो इसमें भी हेड ऊपर ही होगा। इसमें लेग कहाँ है, नीचे है, डाउन है, तो इमेज में भी जो लेग होगा वो कहाँ, डाउन ही होगा। यानी अप का अप, डाउन का डाउन बनता है, उस चीज को कहते हैं इरेक्ट। दूसरा, जो इमेज बनती है वो लेटरली इन्वर्टेड होती है, लेटरल इन्वर्जन होता है। प्लेन मिरर से बनने वाली इमेज में लेटरल इन्वर्जन होता है। लेटरल इन्वर्जन का मतलब क्या है बच्चा, जो लेफ्ट होता है ऑब्जेक्ट का इमेज में वो राइट साइड चला जाता है, जो ऑब्जेक्ट में राइट साइड होता है वो इमेज में लेफ्ट साइड चला जाता है, ये लेटरल इन्वर्जन होता है। जो इमेज बनती है, जो इमेज बनती है प्लेन मिरर द्वारा वो क्या होती है, सेम साइज की होती है, सेम साइज की, यानी जितना बड़ा ऑब्जेक्ट होता है बच्चा उतनी ही बड़ी इमेज बनती है, ठीक है। इसके अलावा सेम डिस्टेंस पर होती है, सेम डिस्टेंस पर होती है, यानी मिरर से जितनी दूरी पर आप ऑब्जेक्ट को रखेंगे मिरर से उतनी ही दूरी पर इमेज बनेगा। मिरर से ऑब्जेक्ट जितनी दूरी पर रखेंगे आप, मिरर से उतनी ही दूरी पर इमेज भी बनेगी। इसके अलावा इससे बनने वाली जो इमेज होती है वो वर्चुअल होती है। वर्चुअल होती है मतलब आप उसे स्क्रीन पर प्रेजेंट नहीं कर सकते हैं। एक मिरर के सामने जब आप खड़े होते हैं तो आपको आपका चेहरा दिखाई दे रहा है, पर क्या आप अपने चेहरे को किसी दीवार पर, किसी पेपर पर निकाल सकते हैं? नहीं, आप उसको दीवार या पेपर पर प्रेजेंट नहीं कर सकते हैं, मतलब वो वर्चुअल इमेज है, वो वर्चुअल इमेज है, ठीक है बच्चा। तो प्लेन मिरर से बनने वाले इमेज की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, सेम साइज होता है, लेटरली इन्वर्टेड होता है, इरेक्ट होता है, वर्चुअल होता है एंड सेम डिस्टेंस पर होता है। देखिए फटाफट यहां पर मैंने लिख भी दिया है, an image formed by a plane mirror is erect and same size as the object. The image formed by the plane mirror is at the same distance behind the mirror as the object in front of it. In the plane mirror, right appear left and left appear right. और इस चेंज को कहा जाता है बच्चा, इस चेंज को कहा जाता है लेटरल इन्वर्जन।
इस चेंज को कहा जाता है लेटरल इन्वर्जन। ठीक है, तो ये होती है प्लेन मिरर से बनने वाली इमेज की कुछ प्रॉपर्टीज। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं रियल इमेज। तो रियल इमेज जिसको आप स्क्रीन पर प्रेजेंट कर सकते हैं, जैसे एक कॉनकेव मिरर है हमारे पास, ये बच्चा हमारे पास एक कॉनकेव मिरर है, कॉनकेव मिरर है। अब देखो जब इस कॉनकेव मिरर पर light रेज आएँगी तो light रेज आकर इस कॉनकेव मिरर से टकराएँगी, तो वो टकराने के बाद एक कॉमन पॉइंट से होकर पास होती हैं जिसको फोकस कहते हैं। यानी इस पॉइंट पर जो भी यहां पर डिस्टेंट ऑब्जेक्ट होगा उसकी इमेज यहां पर बन जाएगी। यानी यहां पर अगर आप कोई पेपर लगा देते हैं, कोई स्क्रीन लगा देते हैं, तो उस पेपर पर, स्क्रीन पर इस ऑब्जेक्ट का इमेज बन जाएगा। यानी एक ऐसा इमेज जिसको आप किसी स्क्रीन पर प्रेजेंट कर सकते हैं उसको रियल इमेज कहा जाता है। Formed on a screen, an image formed on a screen is called real image. और एक ऐसी स्क्रीन जिसको आप स्क्रीन पर नहीं बना सकते उसको वर्चुअल कहेंगे। Image formed by a plane mirror could not be obtained on a screen and such an image is called virtual. जैसे प्लेन मिरर में इमेज बन रही है, आप उसको किसी पेपर या दीवार पर नहीं बना सकते, वो आपकी वर्चुअल इमेज है। ओके, दो टाइप के कर्व मिरर होते हैं। कर्व मिरर, देखिए कर्व मिरर में बच्चा अगर हम बाहर वाली सरफेस को पॉलिश कर दें, अगर हम बाहर वाली सरफेस को पॉलिश कर दें और अंदर वाली सरफेस से रिफ्लेक्शन हो, तो इस टाइप के मिरर को कहा जाता है कॉनकेव मिरर। कॉनकेव मिरर। बाहर वाली सरफेस को पॉलिश किया है, अंदर वाली सरफेस से रिफ्लेक्शन हो रहा है। और अगर हम उल्टा कर दें, अंदर वाली सरफेस को पॉलिश कर दें, बाहर वाली सरफेस से रिफ्लेक्शन हो, तो इस टाइप के मिरर को कहा जाता है बच्चा कॉन्वेक्स मिरर। Convex mirror. तो आपके जो स्फेरिकल मिरर होते हैं दो टाइप के होते हैं। There are two type of spherical mirror, two types of spherical mirror. और वो क्या होता है, तो एक होता है कॉनकेव मिरर, दूसरा होता है कॉन्वेक्स मिरर। आप देख सकते हैं। अब देखो यहां पर क्या होता है बच्चा, यहां पर जब light रेज आकर टकराती हैं, यहां पर जब light रेज आकर टकराती हैं इस कॉनकेव मिरर पर, तो वो light रेज टकराने के बाद, वो light रेज टकराने के बाद एक कॉमन पॉइंट से होकर पास होती हैं। वो light रेज इस मिरर से टकराने के बाद एक कॉमन पॉइंट से होकर पास होती हैं। ठीक है, तो यहां पर देखो क्या हो रहा है, सारी light रेज आ रही हैं दूर दूर से और सारी light रेज टकराने के बाद एक सिंगल पॉइंट पर आकर मिल गई। यानी इस मिरर ने क्या किया, सारी light रेज को कन्वर्ज कर दिया एक सिंगल पॉइंट पर, और इसीलिए जो कॉनकेव मिरर होता है इसको हम कन्वर्जिंग मिरर कहते हैं, कन्वर्जिंग मिरर कहते हैं। कन्वर्जिंग का मतलब है सबको एक जगह मिला रहा है, पास पास ला रहा है। कन्वर्जिंग का मतलब है पास पास लाना।
पास पास लाना, ये सारी light रेज को पास पास ला रहा है। वहीं पर अगर बात करें कि जब एक कॉन्वेक्स मिरर पर light रेज आती हैं, कॉन्वेक्स मिरर पर light रेज आती हैं और आकर टकराती हैं, तो टकराने के बाद क्या होता है बच्चा, वो light रेज क्या होती हैं, वो light रेज वहाँ से फैल जाती हैं, वो light रेज वहाँ से फैल जाती हैं। यानी ये light रे आकर टकरा रही है, इस कॉन्वेक्स मिरर से टकराने के बाद ये फैल गई। और फैलने का मतलब है जो कॉन्वेक्स मिरर है वो एक डाइवर्जिंग मिरर होता है। डाइवर्जिंग मिरर, डाइवर्जिंग का मतलब क्या है बच्चा, फैलाना। डाइवर्जिंग का मतलब होता है फैलाना, यानी इस पर सारी light रे जो आकर गिरती हैं ये क्या कर देता है, उस light रे को फैला देता है। ये कॉन्वेक्स मिरर उस light रे को फैला देता है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करते हैं कॉन्वेक्स कॉन्केव मिरर से बनने वाली इमेजेस के बारे में। तो देखिए कॉन्केव मिरर से कुछ ऐसी इमेज बनती है। कैसी इमेज बनती है, वो इमेज जो होगी वो ऑब्जेक्ट से छोटी भी होगी, ऑब्जेक्ट से बड़ी भी होगी। वो इमेज जो बनेगी वो आपकी रियल भी होगी, वर्चुअल भी होगी, वो इमेज इरेक्ट होगी एंड इन्वर्टेड भी होगी। यानी image form by a concave mirror can be smaller और larger in size than the object. The image also be real और वर्चुअल एंड साथ ही साथ इरेक्ट एंड वो इन्वर्टेड होती है। इरेक्ट का मतलब सीधा सीधा, इरेक्ट का मतलब ऑब्जेक्ट ऐसा रखा है इमेज भी ऐसी बनी। इन्वर्टेड का मतलब है ऑब्जेक्ट ऐसा रखा है और इमेज ऐसी बन गई, यानी अप का डाउन हो गया, डाउन का अप हो गया, उसको इन्वर्टेड कहते हैं। ठीक है, तो ये देखो रियल इमेज बन रही है यहाँ पर, यहाँ पर वर्चुअल इमेज बन रही है। तो आपके कॉन्केव मिरर से हर टाइप की इमेज बन जाती है, रियल वर्चुअल बनती है, आपकी बड़ी छोटी बनती है, इन्वर्टेड एंड इरेक्ट भी बनती है। कॉन्वेक्स मिरर की बात करें बच्चा तो convex mirror always form upright and upright image बनाता है। कॉन्वेक्स मिरर जो होता है वो अपराइट इमेज बनाता है, यानी वो हमेशा इरेक्ट इमेज बनाता है, वो कभी भी इन्वर्टेड इमेज नहीं बनाता है। और साथ ही साथ कॉन्वेक्स मिरर क्या होता है, एक लार्जर एरिया को कवर करता है, यानी बड़े एरिया का अगर हमको इमेज फॉर्मेशन करवाना है तो हम कॉन्वेक्स मिरर का इस्तेमाल करते हैं। और यही कारण है कि हमारे जो व्हीकल्स होते हैं उनमें कॉन्वेक्स मिरर लगाया जाता है, ताकि वो हमारे पीछे के बड़े से ट्रैफिक को क्या करेगा, एक छोटे से मिरर के अंदर दिखा देगा। और इसमें हमेशा जो इमेज है वो कैसी बन रही है, अपराइट बन रही है, यानी कार आपको बिल्कुल सीधी दिखाई देगी। अगर आप कॉन्वेक्स की जगह कॉन्केव इस्तेमाल करें तो कार उल्टी होकर आपकी तरफ आ रही है, टायर ऊपर है और वो कार नीचे, आप डर जाएँगे, इंसान आ रहा है उसकी मुंडी नीचे और पैर ऊपर, आप डर जाएँगे। इसलिए कॉन्केव का इस्तेमाल ना करके कॉन्वेक्स का इस्तेमाल किया जाता है। Concave mirror are also used as side mirror in automobiles to help the driver to see the traffic behind them. Concave नहीं, ये कॉन्वेक्स होता है बच्चा, ठीक है। चलो अब इसके बाद लेंस क्या होता है, तो लेंस एक ट्रांसपेरेंट, ट्रांसपेरेंट ग्लास होता है, ट्रांसपेरेंट ग्लास होता है जिसमें दो सरफेस होती हैं और दो में से एटलीस्ट एक सरफेस कैसी होती है, तो वो स्फेरिकल होती है। तो एक लेंस आपको ऐसा दिखाई देगा, या फिर हो सकता है एक लेंस ऐसा हो जिसमें दो सरफेसेस होती हैं, या फिर हो सकता है एक लेंस ऐसा हो बच्चा, और उन दो में से एटलीस्ट एक सरफेस कैसी होनी चाहिए, स्फेरिकल होनी चाहिए। तो lens are a piece of transparent glass bounded by at least one curved surface and light can pass through them, और light उसमें से आसानी से पास हो सकती है। यहां पर ये जो लेंस है इसको बोला जाता है कॉन्वेक्स लेंस। कॉन्वेक्स लेंस की पहचान क्या है बच्चा, कि ये सेंटर में मोटा है और एजेस पर पतला है। इसको कहते हैं हम कॉनकेव लेंस। कॉनकेव लेंस की पहचान क्या है बच्चा, तो ये सेंटर में पतला है और एजेस पर मोटा है, ठीक है। अब लेंसेज का इस्तेमाल कहां पर होता है, तो लेंसेज का इस्तेमाल चश्मे बनाने में, टेलीस्कोप में, माइक्रोस्कोप में किया जाता है। लेंसेज का इस्तेमाल इन अलग-अलग चीजों में होता है। अब अगर हम बात करें बच्चा कॉन्वेक्स लेंस की, तो जो कॉन्वेक्स लेंस होता है वो कन्वर्जिंग लेंस होता है। कॉन्वेक्स लेंस जो होता है वो कन्वर्जिंग लेंस होता है, यानी ये अपने ऊपर आने वाली सारी light रेज को आप देख सकते हैं एक सिंगल पॉइंट पर क्या कर देता है, मिला देता है। कॉनकेव लेंस जो होता है वो डाइवर्जिंग लेंस होता है। डाइवर्जिंग लेंस का मतलब क्या होता है बच्चा, इस पर आने वाली जो light रेज हैं वो टकराने के बाद फैल जाती हैं। यहां पर देखो ये light रेज क्या हो गई, फैल गई। यहां पर light रेज फैल गई, यहां पर light रेज फैल गई और यहां पर क्या हो गया, एक सिंगल पॉइंट पर आकर मिल गए। तो ये एक कन्वर्जिंग लेंस है, ये एक डाइवर्जिंग लेंस है। अब अगर हम बात करें बच्चा की जो सनलाइट है वो व्हाइट कलर का होता है या कलर्ड होता है, तो देखिए हमने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फिनोमिनन देखा है आसमान में, और वो है रेनबो फॉर्मेशन। जब आसमान में रेनबो बनता है तो रेनबो में सेवन कलर्स होते हैं। रेनबो, रेनबो में सेवन कलर्स होते हैं और रेनबो में ये सेवन कलर्स कौन-कौन से होते हैं, तो इन सेवन कलर को कहा जाता है VIBGYOR, V I B G Y O R. अब बच्चा देखो रेनबो में सेवन कलर्स दिखाई दे रहे हैं और ये सेवन कलर्स कौन-कौन से हैं, तो मैं इनको एक बार लिखता हूं। ये सेवन कलर्स हैं violet plus indigo plus blue plus green plus yellow plus orange plus red. ये सात कलर होते हैं एक रेनबो में। बट अगर हम बात करें भाई रेनबो कब बनता है, तो जब बारिश होती है और सन से सनलाइट आती है, सन से सनलाइट आती है और जब वो वाटर ड्रॉप पर एक गिरती है तो फिर वाटर ड्रॉप क्या कर देता है, रेनबो का फॉर्मेशन करता है। बट बच्चा जो सन से light आ रही है वो तो व्हाइट कलर की होती है, सन से आने वाली सनलाइट व्हाइट कलर की होती है और ये व्हाइट light एक वाटर ड्रॉप पर गिरने के बाद सात कलर्स में टूट जाता है। इसका मतलब जो व्हाइट कलर है वो इन सात कलरों से मिलकर बना हुआ है। Combination of these seven colour, gives us white colour. तो व्हाइट कलर सात कलरों से मिलकर बना होता है, ठीक है बच्चा। अब जब ये व्हाइट कलर आकर गिरता है वाटर ड्रॉपलेट्स पर, तो ये व्हाइट कलर अपने सेवन कंपोनेंट्स कलर में टूट जाता है और रेनबो का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो अब आपको पता चल गया सनलाइट कैसा है, व्हाइट कलर का है, बट वो व्हाइट कलर सात कलरों से मिलकर बना हुआ है। क्लियर है? तो इसी के साथ हमारा ये जो चैप्टर है इसको हमने तो कर लिया फिनिश, light नामक चैप्टर हमने फिनिश कर लिया। और आप लोगों ने देखा कि हम इस cheet sheet series में हर एक चैप्टर को 20 मिनट में कवर कर रहे हैं, यानी आपके सारे कॉन्सेप्ट को रिवाइज करवाने फटाफट। तो फटाफट सब कुछ रिवाइज कर लो और एग्जाम की तैयारी को एकदम बूस्ट अप कर दो, क्योंकि एग्जाम में बढ़िया नंबर लाने हैं। चलिए बच्चा लोग मिलेंगे फिर से जल्दी जल्दी। Tata, bye bye, thank you and very much, I love you all.